Welcome to Sana online classes. So आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं दक्षता आधारित शिक्षा की ओर बढ़ना। ये पार्ट टू है, पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड कर दिया है 20 क्वेश्चन के साथ, इसमें भी 20 क्वेश्चन होंगे। इसके साथ साथ मैंने इसका FLN पार्ट वन और पार्ट टू का जो कोर्स है वो भी अपलोड कर दिया है इंग्लिश और हिंदी वर्जन में, और Nistha मॉड्यूल सेवन एट नाइन भी अपलोड है हिंदी और इंग्लिश वर्जन में। आप सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट है टीचर ट्रेनिंग के नाम से, वहाँ से जा कर के चेक कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, प्रतिफल आधारित पद्धति प्रदान नहीं करती है। देखिए इसका सही आंसर है उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण के रूप में आकलन। क्लिक कर दें और नेक्स्ट कर दें। बच्चों का अच्छा स्वास्थ्य और खुशहाली बनाना इस बात पर ध्यान केंद्रित नहीं करता। सही आंसर है भाषा और साक्षरता। आप इस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, बच्चे बिना समझे सामान्य डिकोडिंग द्वारा यांत्रिक ढंग से पढ़ना सीखते हैं यदि उनको डैश सुनिश्चित ना हो। सही आंसर है मौखिक भाषा आधार। क्लिक करके नेक्स्ट करें। विकासात्मक लक्ष्य तीन कक्षा तीन में निम्नलिखित विषयों की ओर प्रगति करता है। सही आंसर है गणित और पर्यावरण अध्ययन। नेक्स्ट कर दें। बुनियादी साक्षरता और संज्ञा ज्ञान की रूपरेखा को विभाजित किया गया है तीन विकासात्मक लक्ष्यों में। क्लिक कर दें और आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, बच्चे को सीखने की प्रगति का आकलन करने के लिए शिक्षकों और हितधारकों के मार्गनिर्देशक बिंदु हैं। सही आंसर है सीखने के प्रतिफल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षता आधारित शिक्षा में आदर्श आकलन किया जाता है पूरा वर्ष। आप क्लिक कर दें। FLN फ्रेमवर्क में दक्षताएं और सीखने के प्रतिफल प्राप्त किए गए हैं। सही आंसर है विकासात्मक लक्ष्यों से। क्लिक कर दें और आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट है, संदर्भ के उपयुक्त ज्ञान कौशलों और प्रवृत्तियों के मेल को इस रूप में परिभाषित करते हैं दक्षता के रूप में। क्लिक कर दें और नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, रचनावादी पद्धति में शिक्षक को डैश के रूप में देखा जाता है, सुगमकर्ता के रूप में। क्लिक कर दें और नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के नियम तेईस दो का संशोधन चिन्हित करता है कि इसका सही आंसर है सभी राज्यों को कक्षावार विषयवार सीखने के प्रतिफल तैयार करने चाहिए। क्लिक कर दें, नेक्स्ट कर दें। जिस शिक्षण में बच्चों की सीखने की आवश्यकताओं को पूरा नहीं किया जाता और केवल पाठ्यक्रम को पूरा करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है उसे कहा जाता है। सही आंसर है गैर प्रतिक्रियात्मक शिक्षण। आप इस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षता मॉडल में शिक्षण की विद्यार्थी के डैश से मिलान करने के लिए योजना बनाई जाती है, विकासात्मक तैयारी की। क्लिक करें, नेक्स्ट कर दें। कौन सा दक्षता आधारित शिक्षा का प्रतिफल नहीं है? सही आंसर है छात्र वार्षिक परीक्षा में उच्च अंक प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट है, FLN फ्रेमवर्क में सीखने के प्रतिफल व्यवस्थित हैं।
सही आंसर है सर्पिलाकार। आप क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। गतिविधियां जैसे काटना, फाड़ना, चिपकाना, मोती पिरोना, पहेलियां जोड़ना, गीली मिट्टी, क्ले, बालू, पानी आदि से खेलने से क्या होता है? सही आंसर है सूक्ष्म मांसपेशियों का विकास। नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट है दक्षता आधारित शिक्षा प्रणाली में आकलन का प्रयोग होता है विद्यार्थी और शिक्षकों के लिए मार्ग निर्देशन साधन के रूप में। आप क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है FLN का तीसरा वर्ष इस नाम से जाना जाता है। सही आंसर है बाल वाटिका। आप इस पर क्लिक कर दें और नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है कौन सा लक्ष्य FLN का नहीं है? सही आंसर है बच्चे खेलों में भाग लेते हैं। क्लिक कर दें और नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है गतिविधियां जिनमें भागना, दौड़ना, कूदना, संतुलन बनाना, साइकिल चलाना शामिल है, डैश के लिए प्रदान की जानी चाहिए। बड़ी स्थूल मांसपेशियों के विकास। आप इस पर क्लिक करें। देखिए सबमिट का ऑप्शन आ गया है, सबमिट पर क्लिक कर दें। देखिए स्कोर 20 आउट ऑफ 20 आ गया है, इसका मतलब सारे क्वेश्चन सही तरीके से सॉल्व हो गए हैं। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आप सब खुश रहें। Thank you for watching my video.